हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के एक न्यू वीडियो के साथ। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि ज़मीन प्लॉट खरीदने और घर बनवाने के लिए लोन आप किस तरह बहुत आसान वे में ले सकते हैं। तो जैसे कि आज के समय में हर किसी को ये सपना होता है कि वो अपने घर में रहे और अपने सपनों को पूरा भी करे, लेकिन हमारी रोजाना की भागदौड़ वाली ज़िंदगी में हम अपने घर के लिए ही पैसों का बंदोबस्त नहीं कर पाते हैं और हमारे सपने होते क्या है कि अधूरे रह जाते हैं। लेकिन आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज इस वीडियो की हेल्प से आपका पूरे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यहाँ पे आपको बिल्कुल मिलने वाला है। और किस तरह आप अपने घर, ज़मीन और प्लॉट के लिए लोन कैसे ले सकते हैं, उसके आपके लिए क्या क्या सावधानियाँ बरतनी हैं और आप जल्द से जल्द कैसे अपने घर में रह सकें, उसके लिए इस वीडियो को लास्ट तक आपको जरूर देखना है। और दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe किए बिना नहीं जाना है, ताकि आने वाली वीडियो से आपको इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव आपको टाइम टू टाइम मिलती रहिए। तो वीडियो के एंड तक डेफिनेटली आप पूरी जो प्रोसेस है आप उसको आसानी से समझ चुके होंगे। तो इसमें हमारा जो मेन मेन कंसेप्ट है आज का वो है हमारा कि लोन लेने से पहले आपको कौन सी बातें ध्यान रखनी है, ज़मीन खरीदने से पहले लोन कैसे लें या फिर उनका क्या प्रॉफिट होना चाहिए, लोन लेने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, तो इन सब और भी काफ़ी सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो जब हमें कुछ समय के लिए पैसों की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है तो ऐसी सिचुएशन में होता क्या है कि हम लोन ले सकते हैं। लोन का सीधा जो रिलेशन है बैंक से होता है, क्योंकि शायद बैंक ही एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जहां पर आपको सही टाइम पर लोन इजीली मिल सकता है। और ऐसे बहुत सारे बैंक हैं जो हमें लोन देते भी हैं और लोन लेने के लिए हमें कुछ फॉर्मेलिटीज़ और कुछ डॉक्यूमेंट्स की भी जरूरत होती है, जिन्हें वेरीफाई करके बैंक हमें एक फिक्स पीरियड के लिए और एक फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट पर हमें लोन दे देता है। इन पैसों को हमें फिक्स पीरियड में चुकाना भी होता है ब्याज के समेत, क्यों और ऐसा ना करने पर होता क्या है कि बैंक के द्वारा हमारे अगेंस्ट कार्रवाई की जाती है और फ्यूचर में जब दोबारा लोन लेने का टाइम आएगा तो ऐसे जो मौके हैं वो भी कम हो जाते हैं। तो सबसे पहले देखना क्या है कि कौन कौन सी वो बातें हैं जो आपको लोन लेने से पहले बिल्कुल ध्यान में रखना जरूरी है। तो सबसे पहला यह है कि किसी भी प्रकार का कोई भी टाइप का लोन लेने से पहले आपको मार्केट में उसकी पूरी तरीके से रिसर्च करनी चाहिए, ताकि आपको ये पता लग जाए, आपको ये मालूम हो जाए कि किस बैंक में कम ब्याज पे और ज़्यादा पीरियड तक के लिए लोन मिल सकता है। और दूसरी बात, हमेशा इस बात का जरूर ध्यान रखें कि आपकी एनुअल इनकम के बेस पे आपको उससे 5 गुना से ज़्यादा लोन कभी नहीं लेना, वरना आपको कई मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। मैं दोबारा रिपीट करना चाहूँगा कि आप जो आपकी इनकम होगी एनुअली उसका 5 टाइम से ज़्यादा कभी आप लोन ना लें। और अगर आप किसी भी फीस या चार्ज से रिलेटेड कोई भी चेक इशू कर रहे हैं, यानी कि बैंक को इशू कर रहे हैं, तो हमेशा ये ध्यान देना जरूरी है कि बैंक के नाम से ही चेक इशू करें, ना कि किसी बैंक के एग्जीक्यूटिव के नाम पे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात है कि जरूरी जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको जमा करने के बाद अगर आपका डिसीजन बदल चुका है, सपोज कि आपने लोन लेने का पहले मन बनाया था, आपने डॉक्यूमेंट जमा कर दिए हैं और अब आप लोन नहीं लेना चाहते, उसके लिए आपको करना है कि बैंक को इन्फॉर्म करना जरूरी है। और लोन के जो पेपर्स हैं, लोन के पेपर्स पर अपने सिग्नेचर करने से पहले सभी पेपर्स को अच्छे से पढ़ लें कि जो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट बताया गया है वही उस पर चार्ज किया जा रहा है, कहीं उस पर और एक्स्ट्रा कोई चार्जेस तो नहीं जोड़े जा रहे। लेकिन फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट्स हो तो आप जो बैंक एग्जीक्यूटिव हैं उससे प्रॉपरली आराम से डिटेल्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। और लोन लेने के लिए ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स जो हैं उनकी फ़ोटोकॉपी करवाकर और अटैच करवाकर जरूर रखें, ताकि टाइम आने पर, समय आने पर आपको ऐसे छोटे मोटे कामों में आपका जो टाइम है वो वेस्ट ना हो। लोन लेने के लिए जो भी जरूरी डॉक्यूमेंट्स हैं वो जमा करते समय बैंक जो एग्जीक्यूटिव होगा उसको अपने डॉक्यूमेंट्स की असली कॉपी ना दें, बल्कि उनकी फ़ोटोकॉपी देनी है। और लास्ट इंपॉर्टेंट बात जो है वो है, लोन लेने के लिए कोई भी जल्दबाजी ना करें। अक्सर होता क्या है कि बंदे लोन लेने के लिए जल्दबाजी करते हैं और बल्कि कुछ चीज़ों को समझकर लोन लें, हर चीज़ को कि उसका क्या ब्याज है, क्या से कितने टाइम में पे करना है, क्या क्या उसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं, और जितनी ज़्यादा आप जल्दी करेंगे उतनी देरी से आपका कार्य होगा। ये तो कोई नॉर्मल सी बात है। और दूसरी बात, अगर हम बात करेंगे ज़मीन खरीदने के लिए लोन लेने से क्या प्रॉफिट है, तो देखो नॉर्मली होता क्या है कि लोन का नाम सुनते ही ना हम समझते हैं कि जब हमारे पास ज़रूरी पैसे नहीं होते तो हम कुछ समय के लिए पैसे लोन लेकर उसका काम कर सकते हैं, जो कि सिर्फ एकमात्र यही एक ऑप्शंस होता है मिडिल क्लास फैमिली के पास। लेकिन इसके अलावा भी लोन लेने और कई प्रॉफिट्स होते हैं जो कि कुछ अलग वे में हो सकते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें कि रेजिडेंशियल लैंड खरीदने के लिए भी आप लोन का इस्तेमाल कर सकते हैं। कम डॉक्यूमेंट्स को जमा करके और कम प्रोसेसिंग फीस देकर हम लोन ले सकते हैं, और साथ में इसमें इंटरेस्ट जो <coughs> अट्रैक्टिव इंटरेस्ट रेट होती है उस पर लोन ले सकते हैं। यानी कि लोन पर एक बड़ा फ़ायदा ये भी है कि आपको क्या है कि किसी के आगे एहसान लेने की जरूरत नहीं है, अपना वहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट जो भी होगा उसको पे करके आप आराम से लोन ले सकते हैं। और लोन लेने पर आपको किसी भी तरह की कोई प्री पेमेंट पेनल्टी का मामला भी नहीं करना पड़ता। अब इसके देखते हैं कि कैसे आप एप्लीकेशन दे सकते हैं। तो प्लॉट या ज़मीन के लिए आप कैसे लोन के लिए एप्लीकेशन देंगे। तो प्लॉट और ज़मीन के लिए आपको करना क्या है कि आपको अपने बैंक, नज़दीकी बैंक है उसकी ब्रांच से कॉन्टैक्ट करना है <coughs> जहाँ पे आप लोन ले सकते हैं। और आपको बैंक की जो ब्रांच है वहाँ पे जाने पे आपको जो बैंक का एग्जीक्यूटिव होगा आपको लोन देने की पूरी डिटेल्स आपको देगा। और इसके साथ होगा क्या कि आपको पूरा सजेशंस वहाँ पे दिया जाएगा, वहीं पे आपका एप्लीकेशन का फॉर्म जमा होगा और उसमें अपनी सारी डिटेल्स आपको फिल अप करके डॉक्यूमेंट्स अटैच करके बैंक में जमा करना है। यानी कि एक तो प्रोसेस ये था। सेकंड होता है कि ऑनलाइन का, आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं। ऑनलाइन के लिए आज आप अपनी ज़मीन या प्लॉट खरीदने के लिए <coughs> लोन को ऑनलाइन भी एप्लीकेशन लगा सकते हैं। उसके लिए आप हमारे उसमें लिए जो वेरियस साइट्स होती हैं बैंक्स की, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। और प्लॉट और ज़मीन के लोन के लिए आप ऑनलाइन एप्लीकेशन करने के लिए आप सबसे पहले उस बैंक की जो <coughs> ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर जाना होगा जहाँ से आपको लोन लेना है, और जो भी इसमें डिटेल्स दी गई होगी आपको वो फिलअप करके आगे फॉरवर्ड करना है। उसके बाद वेबसाइट के जो भी लोन का सेक्शंस होगा उसमें जाएँ, सभी प्रकार के लोन्स की वहाँ जानकारी होती है कि personal loan, home loan, car loan। तो जिस टाइप का आपको लोन लेना चाहिए homeloan के लिए, तो वहाँ पे आप उस पर क्लिक करके जो भी नेसेसरी information होगी आगे भरते जाइए। उसके बाद आप उसके ब्रांच, बैंक की जो ब्रांचेज है नियर बाय, उसको कॉन्टैक्ट करके आप रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कंफर्म कर सकते हैं और सारी बातें आपकी वहाँ पे सॉल्यूशन होगा।
सबसे मेन बात अब उठती है कि loan तो चलो हम ले लेंगे, हमें कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर हम टाइम पर loan अगर नहीं चुकाएं तो क्या होगा। अगर देखो आप अगर टाइम पे loan नहीं चुकाते हैं तो फ्यूचर में होगा क्या कि जो वापस loan मिलना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। देखो एक बार तो loan ले लिया आपने, ऐसा तो है नहीं वो नेक्स्ट टाइम कभी नीड नहीं होगी, लेकिन जब नेक्स्ट टाइम के लिए होगा loan लेना आपको थोड़ा मुश्किल हो जाता है और साथ में उसकी जो ब्याज की दर भी काफ़ी हाई हो जाएगी क्योंकि आपका जो बैड कंडक्ट है पहले से ही। इसके अलावा अगर हम loan चुकाते ही नहीं है तो होगा क्या कि बैंक के द्वारा जो एप्लीकेंट है उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी और ज़रूरत पड़ने पर कानून का सहारा भी लिया जाएगा। यानी कि आपको पहले लीगल नोटिस भेजा जाएगा, उसके बाद आपको जो भी डेब्ट रिकवरी ट्राइब्यूनल होंगे वहाँ से आपकी वसूली के लिए केस आपके अगेंस्ट चला दिया जाएगा। लेकिन अगर हम समय पर अगर loan दे देते हैं, यानी कि टाइम पर अगर हम loan चुका देंगे तो फ्यूचर में हमें बड़ी आसानी से loan मिल सकता है। और जो हमारा क्रेडिट सिविल स्कोर होता है इसके लिए, यानी जिसे हम क्रेडिट स्कोर भी कहते हैं, उसमें भी बढ़ोतरी होगी, जो कि कई पेमेंट्स को करने में भी काफ़ी एक इंपॉर्टेंट पार्ट माना जाता है। तो इसीलिए जो भी loan लें उसको आप समय पर ज़रूर चुका दें ताकि फ्यूचर में आपको अपना एक अच्छे कंडक्ट की वजह से दोबारा भी loan मिल सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई है। पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करना, अगर नहीं किया तो मिलते हैं जल्दी आपको एक न्यू व्लॉग के साथ।